हाँ तो गाइस कैसे हैं आप लोग, स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में हमारे jQuery exercise की सेवन्थ वीडियो के साथ में। आज की वीडियो में हम एक डार्क थीम टॉगल jQuery का हेल्प करके क्रिएट करेंगे, जिसके अंदर हम एक बटन क्रिएट करेंगे और जैसे ही बटन पर हम क्लिक करेंगे तो एक एनिमेशन के साथ में हमारा जो डेस्कटॉप यानी हमारा जो डॉक्यूमेंट है उसमें एक डार्क थीम अप्लाई हो जाएगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है और किस तरह से आप ये ट्रांजिशन क्रिएट कर सकते हैं jQuery का यूज़ करके, CSS क्लास को चेंज कर सकते हैं, वो आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि चैनल में आने वाले अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं हमारी एक्सरसाइज को। हाँ तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने हमारा वी एस कोड को स्टार्ट कर दिया है और वी एस कोड स्टार्ट करने के लिए मैंने हमारी जो jQuery exercise नाम का जो प्रोजेक्ट है जिसका सोर्स कोड आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें जाके आप देख सकते हैं मैंने एक नया फोल्डर क्रिएट करा है जिसका नाम है डार्क थीम टॉगल। उसके अंदर एक index dot H T M L file को क्रिएट करा है। इसके अंदर मैं करूँगा HTML का हमारा बॉयलर टेम्पलेट को ऐड करके यहाँ पर लिखूंगा मैं डार्क थीम और उसी के साथ में मैं यहाँ पर हमारा HTML का स्ट्रक्चर तैयार कर देता हूँ जिसके अंदर मैं एक मेन डिव क्रिएट करूँगा। उस डिव के अंदर मैं एक बटन को ऐड करूँगा जिसकी आईडी में, जिसकी क्लास में दूंगा माय बटन, और उस बटन में हम लोग लिखेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लाइट थीम। हमारी सबसे पहले डिफ़ॉल्ट जो रहेगी वो रहेगी लाइट थीम। तो उसके लिए मुझे एक आइकन क्रिएट करना पड़ेगा। इधर लिखूंगा मैं एक आइकन और उस आइकन के बाद में मुझे एक स्पैन क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे लिखूंगा मैं स्पैन जिसकी आईडी होगी थीम नेम, थीम नेम। यहाँ पर आप देख सकते हैं थीम एक अंडरस्कोर में दे दिया, थीम नेम एक आईडी दे दी। उसके अंदर सबसे पहले हम बात करेंगे लाइट थीम की। उसी के साथ में उस बटन के नीचे मैं यहाँ पर ऐड करूँगा, मुझे यहाँ पे मेरे बटन के नीचे ऐड करना पड़ेगा एक डिव जिसके आईडी होनी चाहिए बॉक्स, और उसके अंदर मैं एक पैराग्राफ क्रिएट करूँगा और उस पैराग्राफ के अंदर मैं लिखूँगा लॉरम 250। तो आप देख सकते हैं रैंडम 250 वर्ड्स हमारे यहाँ पर जनरेट हो चुके हैं। मैं आपको इसका HTML स्ट्रक्चर दिखाऊँ तो HTML स्ट्रक्चर हमारा कुछ इस टाइप का यहाँ पे क्रिएट हुआ है। उसी के साथ में मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पर थोड़ी CSS लिख देता हूँ। इधर यहाँ पे मैं एक स्टाइल टैग क्रिएट करूँगा और उस स्टाइल टैग के अंदर मैं जो यूनिवर्सल जो टैग होता है यूनिवर्सल सिलेक्टर का यूज़ करके सबसे पहले मैं यहाँ पे फंट स्टाइल यानी फंट फैमिली प्रोवाइड कराऊंगा। उसके बाद में मैं यहाँ पर लिखूंगा जो हमारा डिफॉल्ट जो कलर होगा वो होगा ब्लैक, यानी ब्लैक की मुझको आईडी लिखनी पड़ेगी। यहाँ पे लिखूंगा आईडी 000 और उसी के साथ में मैं लिखूंगा यहाँ पे मार्जिन 0 और यहाँ पे लिखूंगा पैडिंग ज़ीरो। देखिए मार्जिन और पैडिंग हमारे दोनों ज़ीरो हो गए। उसके बाद में मैं यहाँ पर बॉडी की बैकग्राउंड कलर लिखूंगा, लिखूंगा बॉडी, और बॉडी में मैं यहाँ पर लिखूंगा, मेरे को यहाँ पर बॉडी में लिखना पड़ेगा background colour ID F F F. देखिए बैकग्राउंड कलर का आईडी मैंने दे दी है। इसी के साथ में मैं नीचे की तरफ आऊँगा और यहाँ पे लिखूंगा मैं डिव, इसकी आईडी हमारी बॉक्स, जिसके अंदर मैंने यहाँ पर पैराग्राफ टैग को क्रिएट करा। आप देखिए डिव आईडी बॉक्स, जिसके अंदर मैंने यहाँ पर पैराग्राफ टैग को सिलेक्ट करा है। तो उस डिव को मुझे सेंटर अलाइन करना है, तो मेरे को यहाँ पे लिखना पड़ेगा डिस्प्ले फ्लेक्स और यहाँ पे लिखना पड़ेगा justify content centre align items centre. आप देखिए हमारा सेंटर अलाइन हो गया है। और उसी के साथ में अगर मैं यहाँ पर मार्जिन देता हूँ, मार्जिन में लिख देता हूँ मैं टेन परसेंट। अगर मैं मार्जिन यहाँ पर रखता हूँ टेन परसेंट, तो आप देखिए बीच में आ गया अभी। और मेरे को मार्जिन लेफ्ट टेन परसेंट देना पड़ेगा और राइट भी टेन परसेंट देना पड़ेगा। लिखूंगा मार्जिन टेन और मार्जिन जो राइट का होगा हमारा वो भी होगा टेन परसेंट। के साथ में पर आप देख सकते हैं हमारा जो पैराग्राफ है उसमें लेफ्ट और राइट में से टेन परसेंट मार्जिन तो आ गया है, लेकिन मुझे इस पैराग्राफ को सेंटर अलाइन करना पड़ेगा, यानी टॉप टू बॉटम फिफ्टी फिफ्टी परसेंटेज में मार्जिन होना चाहिए। उसके लिए मैं यहाँ पर लिखूंगा, इसकी हाइट कर दूंगा मैं, अगर वर्टिकल हाइट कर दूंगा मैं नाइन्टी वर्टिकल हाइट अगर मैं लिखता हूँ नाइन्टी वी एच, तो अब आप देखिए हमारा जो डिव I D box है वो सेंटर अलाइन हो चुका है। आप देखिए कि ये हमारा जो डिव है वो सेंटर में आ चुका है डॉक्यूमेंट के। अब मुझे यहाँ पर बटन को भी अलाइन करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा बटन, ये बटन और जिसकी क्लास है माय डॉट करके अगर लिखूँ मैं माय बटन, तो आप देखिए जैसे मैं इधर लिखता हूँ माय बटन, इसकी पोजीशन मैं कर दूंगा सबसे पहले फिक्स्ड और इसको लेफ्ट से कर दूंगा मैं फिफ्टी परसेंट और टॉप से कर दूंगा इसको, मेरे लिखना पड़ेगा टॉप टेन परसेंट। तो आप देखिए हमारा जो बटन है वो एकदम सेंटर में आ चुका है, इस डॉक्यूमेंट के बीच में सेंटर में आ चुका है, लेफ्ट से फिफ्टी परसेंट और टॉप से टेन परसेंट यहाँ पे आ चुका है। इसी के साथ में मैं लिखूंगा पैडिंग, पैडिंग कर दूंगा मैं टेन परसेंट या फिर कर दूंगा टेन पिक्सल, पैडिंग कर दूंगा टेन पिक्सल, बॉर्डर कर दूंगा मैं नन, या लिखूंगा नन, बॉर्डर कर दूंगा नन, और इसी के साथ में मैं बॉर्डर का रेडियस कर दूंगा मैं टेन पिक्सल। अब आप देखिए बॉर्डर का रेडियस और बॉर्डर यहाँ पर आ चुका है। और इसी के साथ में मैं बटन पे ट्रांजिशन लगा देता हूँ, या लिखूंगा मैं बटन डॉट माय बटन पे अगर कोई भी होवर करेगा तो सिंपली एक CSS अप्लाई होगी, जिसमें मैं इसको करूँगा बॉर्डर और बॉक्स करूँगा मैं बॉक्स शेडो, और बॉक्स शेडो मैं लिखूँगा five pixel, ten pixel, ten pixel, और यहाँ पर लिखूँगा मैं F five, F five, F five. I D वगैरह देनी पड़ेगी, I D लिखूँगा I D. अब आप देखिए एक यहाँ पर एक हमारा आप देख सकते हैं एनिमेशन आ गया है। इसको मैंने बहुत ज़्यादा लाइट ले लिया, मैं two four two four two four लिखूंगा तो अब ये थोड़ा डार्क हो जाएगा। अब देखिए एक एनिमेशन आ रही है। इसी के साथ में अगर मैं इधर लिख दूंगा ट्रांजिशन ऑल वन सेकेंड, तो आप देखिए कि इधर लिखूंगा जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड, लिखना है ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड। अब देखिए ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड के बाद एक ट्रांजिशन हमारा यहाँ पे आ गया है। अगर इसी को मैं इधर से ज़ीरो कर दूँ, अगर इसी को मैं यहाँ से कर देता हूँ ज़ीरो पिक्सल, तो अब आप देखिए हमारा जो बटन है वो बटन हमारे पीछे की तरफ से आ जाएगा। इसको मैं करूँगा फाइव पिक्सल, ये आ गया है पीछे की तरफ, इसको भी कर दूंगा मैं फाइव पिक्सल। अब देखिए एक एनिमेशन, एक अच्छा एनिमेशन हमारा यहाँ पर क्रिएट हो गया है। अब आप देखिए एक एनिमेशन हमारा यहाँ पर क्रिएट हो गया और काफ़ी अच्छा एक एनिमेशन हमारा यहाँ पर लग रहा है। इसको कर दूंगा फिफ्टीन, तो आप देखिए थोड़ा और लाइट हो गया ये। अगर इसको मैं कम कर देता हूँ, अगर मैं इसको यहाँ पर माइनस फाइव कर देता हूँ तो अब देखिए थोड़ा इस तरफ हो गया है। अभी मैं इसको ज़ीरो कर देता हूँ, तो कर देता हूँ फाइव। अब आप देखिए कि एक पॉप बटन पॉप का एक एनिमेशन हमारा क्रिएट हो गया। तो इस तरह से आप बटन पॉप का एनिमेशन क्रिएट कर दिए। लेकिन अभी तक मैंने यहाँ पर लाइट थीम और डार्क थीम के लिए आइकन्स का यूज़ नहीं किया है। आइकन्स के लिए मैं लिखूंगा फंट ऑसम, फंट ऑसम के बटन्स आइकन्स का यूज़ करूंगा और फंट ऑसम के आइकन्स के लिए मुझे यहाँ पर फंट ऑसम का सी डी एन चाहिए होगा। सी डी एन में सी डी एन की लाइब्रेरीज पे जाकर इस सी डी एन को यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ और मेरे को यहाँ पर हेड स्टाइल टैग के नीचे एक और स्टाइल टैग को यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिखूंगा मैं स्टाइल, स्टाइल की जगह मेरे को अगर लिखना है, लिंक करना है मेरा CSS, और हमारा जो CSS का जो एच आर एफ होगा उस CSS के एच आर एफ को यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ मैं। तो मैंने देखिए CSS के एच आर एफ को पेस्ट कर दिया। अब क्योंकि मुझे यहाँ पर हमारे आइकन का जो क्लास है वो मुझको पता है पहले से, मेरे को यहाँ पर लिखना है फा सॉलिड। और जो आ, मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सी डी एन का यूज़ करके फंट ऑसम के सी डी एन यूज़ करें, क्योंकि उसको याद करना काफ़ी आसान है। क्योंकि मुझे यहाँ पर लाइट थीम के लिए सन का यूज़ करना पड़ेगा, तो यहाँ पर लिखूंगा मैं फा सन, और तो आप देखिए हमारा यहाँ पे एक सन आ गया है। तो काफ़ी अच्छे सी डी एन आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाते हैं। मैं एक अगर इधर एक थीम लगा देता हूँ तो आप देखिए लाइट थीम है तो सन लिख दूंगा, और अगर मैं इधर सन की जगह मून लिखता हूँ तो यहाँ पे अब हमारा मून आ जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं काफ़ी इजीली फंट ऑसम के सी एड जो क्लास होती है आइकन्स की, वो काफ़ी अच्छी तरह आप सीख सकते हैं और काफ़ी इजीली आप सीख सकते हैं। तो अभी मेरे पास क्लास आ गई। अब मुझे यहाँ पर रिस्पॉन्सिवनेस क्रिएट करनी है, तो एक मैं दो क्लास ऐड करता हूँ। यहाँ पे लिखूंगा dot light theme. Light theme में क्या होगा, लाइट थीम में हमारा बैकग्राउंड कलर होगा डार्क, तो यहाँ पे लिखूंगा डार्क बैकग्राउंड कलर के लिए मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा डॉट एफ एफ एफ, अब लिखूंगा एफ एफ एफ, और जो हमारा क्योंकि डार्क है तो अब कलर होना चाहिए हमारा वाइट, तो वाइट कलर लिख दिया। इसी के साथ में ट्रांजिशन को क्रिएट करूंगा, मैं लिखूंगा ट्रांजिशन, और जितने हमारे ट्रांजिशन है तो यहाँ पर सबसे पहला हमारा ट्रांजिशन होना चाहिए बैकग्राउंड कलर वन सेकेंड कॉमा जो हमारा कलर है उसका ट्रांजिशन होना चाहिए वन सेकेंड्स का। और मुझे यहाँ पर इधर से इस बैकग्राउंड कलर को रिमूव करना पड़ेगा। बॉडी के अंदर मेरे को सबसे पहले एक क्लास ऐड करनी पड़ेगी जो हमारी डिफ़ॉल्ट क्लास है लाइट थीम और हेड और बॉडी के नीचे मेरे को यहाँ पर एक स्क्रिप्ट ऐड करनी पड़ेगी जो कि हमारी होगी jQuery की स्क्रिप्ट जो मैंने डाउनलोड कर रखी है। हम लोग डाउनलोड करी हुई jQuery का यूज़ करेंगे, सी डी एन की बात अभी के लिए नहीं करेंगे। हमने काफ़ी सारी पहले के एक्सरसाइज में सी डी एन का यूज़ किया था, अगर आपने वो वीडियो चेकआउट नहीं किया तो आप जाके चेकआउट कीजिए। तो अभी क्या लिखूंगा, अभी मैं लिखूंगा यहाँ पर डॉक्यूमेंट डॉट रेडी। कभी भी हमारा अगर डॉक्यूमेंट रेडी हो तो सिंपली एक फंक्शन कॉल होना चाहिए और उस फंक्शन को डिफाइन मैं ऐसे करूँगा कि जैसे कोई फंक्शन कॉल हो तो सिंपली अगर कोई भी हमारी बटन जिसकी आईडी है माय बटन, कोई भी अगर उस बटन को क्लिक करता है तो सिंपली उस बटन को क्लिक करने के बाद में एक फंक्शन कॉल होना चाहिए उसी के अंदर, और उसमें मैं डिफाइन करूँगा कि कोई भी अगर हमारे बटन को क्लिक करता है तो सिंपली हमारे जो बॉडी है उस बॉडी की जो क्लास होगी, बॉडी की जो क्लास होगी उस बॉडी की क्लास को टॉगल कर दो, टॉगल क्लास का मेथड यूज़ करके, और उस बॉडी की क्लास क्या कर दूंगा मैं डार्क थीम, और ऊपर मेरे को डार्क थीम ऐड बनानी पड़ेगी। लाइट थीम मैंने पहले से क्रिएट कर रखी है, मैं यहाँ पर अब एक डार्क थीम क्रिएट कर दूंगा। इधर लिखूंगा मैं डार्क, बैकग्राउंड कलर हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, और क्योंकि बैकग्राउंड कलर ज़ीरो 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 है तो कलर होना चाहिए वाइट, और लाइट में हमारा कलर होना चाहिए ब्लैक। आप देखिए लाइट में ब्लैक और ब्लैक वाले कलर में हमने कर दिया लाइट, अब हमारा ठीक हो गया है। अब आप देखिए ट्रांजिशन में हमारा ये ब्लैक हो गया, लेकिन वापस ये लाइट भी हो जा रहा है। अब आप देखिए किस तरह से हमारा टॉगल काम कर रहा है, लेकिन अभी तो हमारा टॉगल काम कर रहा है, लेकिन जो हमारा ये हमारा जो आइकन है वो आइकन का जो आगे का है और जो हमारा टेक्स्ट है वो चेंज नहीं हो रहा है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए मुझे यहाँ पर jQuery में डॉक्यूमेंट के अंदर लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो डार्क और लाइट वाला बटन है वो सही तरीके से काम तो कर रखा है, लेकिन हमारा जो ये बटन का टेक्स्ट है वो टेक्स्ट चेंज नहीं हो रहा है। तो टेक्स्ट चेंज करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, टेक्स्ट चेंज करने के लिए हम लोग एक if else condition लगाएंगे। यहाँ पे लिखेंगे अगर हमारा जो स्पैन है, अब लिखूंगा अगर हमारा जो डॉलर जो हम टारगेट करेंगे स्पैन डॉट टेक्स्ट है हमारे स्पैन का, अगर वो इक्वल टू इक्वल टू हमारा हुआ लाइट थीम, तो हमारा अगर उस स्पैन आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो स्पैन का टेक्स्ट है वो हमारा टेक्स्ट है लाइव थीम, तो यहाँ पर मेरे को यहाँ पर लिखना पड़ेगा लाइव थीम, और उस लाइव थीम के जो उसको डिफाइन करूँगा इफ कंडीशन को, तो एक अलर्ट से मैं चेक करता हूँ पहले हमारा अलर्ट से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा।
अब देखिए यहाँ पर अभी हमारा एक काम नहीं कर रहा है, मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा, इस कंडीशन को लिखना पड़ेगा। अब देखिए अब ये अलर्ट दे रहा है, वापस क्लिक करूँगा तो अब ये अलर्ट दे रहा है, अब ये ठीक तरह से काम कर रहा है। तो अगर हमारा, हमारा जो स्पैन का टेक्स्ट है अगर वो लाइट थीम है तो सिंपली हमें हमारे स्पैन का टेक्स्ट है उस स्पैन को टेक्स्ट चेंज करना पड़ेगा और उस टेक्स्ट को हमको करना पड़ेगा डार्क थीम। अब आप देखिए लाइट थीम डार्क थीम हो गया और अब ये डार्क थीम ही रह जा रहा है। तो हमें एक यहाँ पे एल्स कंडीशन को मेंटेन करना पड़ेगा। यहाँ पे लिखूंगा मैं एल्स, एल्स हमारा जो स्पैन है वो स्पैन हो जाना चाहिए। यहाँ पे लिखूंगा स्पैन डॉट टेक्स्ट और यहाँ पे लिखूंगा मैं लाइट थीम। अब आप देखिए कि जैसे ही मैं यहाँ पर हमारे इस बटन को क्लिक कर रहा हूँ तो डार्क थीम आ गया है और अब वापस इस बटन को क्लिक कर रहा हूँ तो लाइट थीम आ गया है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से हमारा डार्क और light theme button toggle create हो चुका है jQuery का यूज़ करके। काफ़ी ईजी सी कोडिंग मैंने आपको बताई है, काफ़ी ईजी तरीके से मैंने समझाने की आपको कोशिश करी है। वीडियो इंटरेस्टिंग लगे तो वीडियो लाइक कर दीजिए और गाइज अगर आपने हमारी लास्ट की एक्सरसाइज वीडियो को चेकआउट नहीं किया है तो जल्दी से जाके हमारे लास्ट कुछ वीडियोस को चेकआउट करिए। और अब काफ़ी टाइम हो गया मुझे वीडियो डालने के हुए, तो काफ़ी मेरे बीच में तबीयत ख़राब हो गई थी इसलिए वीडियो नहीं डाल पा रहा था। अब आपकी जो वीडियोस है वो रेगुलर मेंटेन आपको आती रहेगी। वीडियो कैसी लगी है वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में कमेंट करके आप बता सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पे आपको jQuery और सी डी एन और फंट ऑसम का सी डी एन और आइकन्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। आप हमारे दूसरे भी jQuery और जावा स्क्रिप्ट की एक्सरसाइज को चेकआउट कर सकते हैं जो हमने हमारे चैनल पर अपलोड कर रखी है। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको jQuery exercise की एक नई वीडियो में जिसमें हम कवर करेंगे टोटल 50 jQuery exercise video जो आपको जावा स्क्रिप्ट और jQuery में मास्टर बना देगी। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको नई वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग कीप एक्सप्लोरिंग। जय हिंद।